नमस्कार दोस्तों, सो नई सुबह नई उम्मीद के साथ आती है कि भाई आज बाजार ऊपर होगा बिकॉज़ 5 दिन से तो गिरे ही जा रहा है, गिरे ही जा रहा है, गिरे ही जा रहा है, कोई तो संभाल लो। तो फिर आज जो मेजर क्वेश्चंस मेरे पास आए हैं, मेन क्वेश्चन है कि भाई कहाँ करें इन्वेस्ट, क्योंकि आ चुके हैं हमारी सैलरी और अब हो रही है हाथों में खुजली, क्योंकि पैसा डालना बनेगा पैसा तो stock market से ही। तो कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो शानदार दमदार अपॉर्चुनिटीज दिख रही है नेक्स्ट एक से डेढ़ साल दो साल के लिए, और यहाँ पे ग्रोथ बहुत अच्छी आएगी। तो सबसे पहली जो APPORTUNITY दिख रही है वो हमें दिख रही है बैंक निफ्टी के अंदर। तो अगर आप बैंक निफ्टी की बात करोगे, ना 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 स्पेलिंग गलत नहीं हो रही है, सो निफ्टी बैंक स्पेलिंग गलत हो जाती है सुबह सुबह ना, मतलब आंखें तो खुलती नहीं है, बट ठीक है कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे पहली चीज यहाँ पे पुराना ट्रेंड लाइन देखते हैं, हम यहाँ पे मतलब फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आप देखोगे कि भाई अब इसने ट्रेंड लाइन तोड़ दी है। तो अब ट्रेंड लाइन तोड़ दी है तो यहाँ पे फिर हमें ढूंढना पड़ेगा एक सपोर्ट कि भैया कहाँ पे बनेगा सपोर्ट, क्योंकि पैसा वहीं बनेगा, मार्केट वहीं से रिवर्सल ले सकती है। सो अगर आप सीधी सीधी लाइन खींचोगे, आई थिंक ये सीधी लाइन है, तो अगर आप सीधी सीधी लाइन देखोगे तो बैंक निफ्टी का 50,000 पे बनता है एक major support. So most probably, most probably कल यहाँ पे मतलब आज यहाँ पे थोड़ी अगर हैवी बाइंग आ जाए तो वापस से ये ट्रेंड लाइन के अंदर घूमना शुरू कर देगा। कैसे शुरू कर देगा, जैसे अभी तक कर रहा था कि भाई यहाँ से मोस्ट प्रोबेबली ऊपर की साइड निकल जाए और अपने, अ, सपोर्ट को एक रिस्पेक्ट दे और वापस से ऊपर की साइड चला जाए। लेकिन आपको कुछ चीजें यहाँ पे समझनी पड़ेगी। सबसे पहली चीज आपको क्या समझनी पड़ेगी कि अगर आज की कंफर्म सेलिंग आती है, एक और दिन की कंफर्म सेलिंग आती है, तो 50,000 का जो सपोर्ट है ये एक मेजर सपोर्ट है बैंक निफ्टी के लिए, तो यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा। बट अगर आप इतने ज्यादा झंझटबाजी में नहीं पड़ना चाहते कि भाई क्या सपोर्ट क्या रेजिस्टेंट, मैं तो एक mutual fund investor हूं, तो भाई बढ़िया टाइम है, सिंपल सा आंस-, आंसर है, खरीदो जितना खरीदना है खरीदो, बैंक निफ्टी को खरीदो। इसके पीछे के कुछ रीजंस हैं ये भी मैं बता देता हूँ। देखो आरबीआई जो है अब वो रेट कट करने की तो सोचा। देखो प्रॉब्लम क्या है इस समय पे इंडिया में, वो ये है कि भाई यूएस रेट कट कर चुका है, अब इंडिया की जो आरबीआई है उसको रेट कट करना है, बट वो सोच रही है कि भाई मैं इस महीने करूं या फिर दिसंबर के अंदर करूं। तो नेक्स्ट एक वीक के अंदर मतलब 3-4 दिन ही बचे हैं, उसके अंदर आरबीआई की मीटिंग है। लेकिन जो इस समय पे न्यूज निकल के आ रही है आरबीआई के चेयरपर्सन की साइड से, वो निकल के आ रही है कि भाई इस बार हो सकता है रेट कट ना हो, जो कि, जो कि शॉर्ट टर्म में बहुत अच्छी बात है इंडियन पर्सपेक्टिव से। इससे एफआईआई का जो रुझान है वो इंडिया की साइड आएगा। कैसे आएगा? देखो जो इंडियन मार्केट है वहां पे अगर रेट कट नहीं होता इसका मतलब है हाई इंटरेस्ट मिलेगा इंडिया से, ठीक है। अब जब हाई इंटरेस्ट मिलेगा तो एफआईआई देखेगा और बोलेगा कि भाई इंडिया के अंदर वापस से इन्वेस्ट करते हैं बिकॉज इंटरेस्ट रेट हाई मिल रहे हैं यहाँ पे। एक बेसिक एग्जांपल मैं देता हूँ, जब याद है जापान वाला क्राइसिस हुआ था तो जापान वाले क्राइसिस में क्या हुआ था, जापान का पैसा निकाल करके, क्योंकि वहां पे इंटरेस्ट रेट इतना मिलता नहीं था, वो यूएस में लग रहा था, तो यूएस की मार्केट तो फुल फल रही थी। जब जापान ने इंटरेस्ट रेट हाई कर दिया तो जो मेजर बीच का गैप था जिस वजह से जापान से लोग पैसा निकाल के यूएस में डाल रहे थे वो कम हो गया, तो सबने यूएस से पैसा निकाल के वापस जापान वाली मार्केट में इन्वेस्ट किया था, इसलिए बहुत तेजी से भागी थी।
वही चीज इंडियन कॉन्टेक्स्ट में भी हो सकता है कि अगर आरबीआई इस समय पे रेट कट ना करे तो शॉर्ट टर्म के अंदर भाई एफआईआई के लिए हमारी इकोनॉमी बेस्ट होगी और जो एफआईआई का पैसा है वो वापस इंडियन मार्केट के अंदर आएगा। अब जब मार्केट के अंदर आएगा तो सबसे ज्यादा सेफेस्ट और सबसे ज्यादा सस्ती चीज क्या दिख रही है, वो दिख रही है भाई इंडियन बैंक्स। तो इंडियन बैंक्स के अंदर आकर के यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो सकती है। इसी के साथ साथ बहुत सारा पैसा हमारी बॉन्ड मार्केट के अंदर भी आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे इंटरेस्ट रेट हाई है। अगर बैंक के रिटर्न, अगर बैंक एफडी के अंदर आपको सात परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं तो भाई अच्छे बॉन्ड्स के अंदर आपको करीब करीब साढ़े सात से आठ परसेंट के रिटर्न मिल सकते हैं। तो इससे हमारी फॉरेक्स रिजर्व को काफी बेनिफिट होगा अगर वो इंडियन बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं, और यहाँ पे लिक्विडिटी भी बढ़ेगी। तो अगर रेट कट नहीं होता तो एफआईआई के लिए बहुत अच्छा है, अगर रेट कट हो जाता है तो हमारे बैंक्स के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है। सो आप ये मानो कि भाई अब ना बस हम वो होता है ना टेक ऑफ, जैसे एकदम टेक ऑफ करने वाले होते हैं तो बहुत सारी आग निकल रही होती है एकदम से, you know हिल रहा होता है सारी चीजें, वैसी है हमारी इकोनॉमी इस पे, वैसा है हमारा बैंकिंग सेक्टर। तो भाई आप ये समझो कि निफ्टी इतने रिटर्न दे चुका है तो बैंक निफ्टी देगा ही देगा। वॉलेटाइल ज्यादा होता है, निफ्टी एक परसेंट गिरेगा तो ये वन पॉइंट टू परसेंट के आसपास गिर सकता है, लेकिन वहीं पे अल्फा भी ज्यादा होता है तो निफ्टी एक परसेंट बढ़ेगा तो ये वन पॉइंट टू परसेंट नॉर्मली बढ़ता है। निफ्टी बहुत अच्छे रिटर्न दे चुका है, लेकिन वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से जो बैंक निफ्टी है वो आज की डेट में सस्ता मिल रहा है। सो बैंकिंग फाइनेंस वाले mutual funds के अंदर मेजर नजर होनी चाहिए आपकी। ये जो करेक्शन आपको देखने को मिल रहा है, ये करेक्शन सिर्फ और सिर्फ तभी रिकवर कर सकता है अगर हमारा बैंकिंग सेक्टर चलना शुरू हो जाए तो। तो अगर आप एक mutual fund में जहाँ पे बैंकिंग सेक्टर कम है तो वहां पे आपके रिटर्न्स कम मिलेंगे। तो इसी वजह से अगर आप बैंकिंग एंड फाइनेंस वाले सेक्टर्स में इन्वेस्ट करते हो तो मैक्सिमम रिटर्न बनने के चांसेस बढ़ रहे हैं और यहाँ पर आपका नजर जरूर होना चाहिए। सेकंड इन्वेस्टमेंट जो मैं आपको दिखाना चाहूंगा वो है निफ्टी की एफएमसीजी, ठीक है। तो एफएमसीजी को भी देखोगे निफ्टी का, तो ये भी एक अच्छे डिस्काउंट के ऊपर मिल रहा है अपने ऑल टाइम हाई से, करीब करीब आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है पांच परसेंट के आसपास। तो इसके जो mutual fund होंगे वो सात आठ परसेंट ऑलरेडी गिर चुके होंगे। एफएमसीजी डिफेंसिव सेक्टर है, अगर आपको एक परसेंट भी लगता है कि मार्केट यहाँ पे ओवर वैल्यूड है तो एफएमसीजी में आप इन्वेस्ट कर सकते हो, बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप उसके बाद तीसरा ऑप्शन देखना चाहते हो तो निफ्टी फार्मा आप देख सकते हो, फार्मा की mutual fund देख सकते हो। मैं तो इंडेक्स की बात कर रहा हूँ, तो फार्मा में भी आपको एक मेजर सपोर्ट दिख रहा है। इसका मतलब ये है कि भाई एक मेजर रेजिस्टेंट यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि भाई अब हम यहाँ से नीचे नहीं जा सकते, मतलब एक स्ट्रॉन्ग इंडेक्स है इस समय पे, क्योंकि इतनी मार्केट करेक्शन के बाद भी ये इंडेक्स नहीं गिरा, तो यहाँ पर भी ऑप्शन बन रहा है। इसी के साथ साथ अगर मैं कुछ स्टॉक्स की बात करूं तो जो पहला स्टॉक जो इस समय पे मेरा फेवरेट हो चुका है वो है भाई डीमार्ट। अब डीमार्ट के अंदर देखो प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, बड़े इन्वेस्टर्स बोलेंगे डीमार्ट में प्रॉब्लम क्या है कि भाई इसमें पैसा नहीं बनेगा, ठीक है। पैसा क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि भाई यहाँ पे वैल्यूएशन बहुत ज्यादा है, डेफिनेटली वैल्यूएशन बहुत ज्यादा है, बट करेक्शन देखो ऑल टाइम हाई से बीस परसेंट के आसपास का करेक्शन आपको दिख रहा है, सोलह परसेंट यहाँ दिख रहा है, लेकिन बीस परसेंट ऑलरेडी हो चुका है। अगर ये अपने सिर्फ और सिर्फ ऑल टाइम हाई पर भी चला जाए ये वाला स्टॉक, तो ये वाला स्टॉक अगर सिर्फ और सिर्फ ऑल टाइम हाई पे भी चला जाए तो यहाँ से भाई बाईस परसेंट के गेन बनते हैं। और डी मार्ट पहली चीज इतना ज्यादा गिरता नहीं है, जब बाजार में त्राही त्राही छाई हुई थी, मतलब बाजार में पागलपन चल रहा था, तब भी डी मार्ट नहीं गिरा था।
अभी भी डीमार्ट मुझे नहीं लगता बहुत बुरा स्टॉक है, एक अच्छा स्टॉक है। सो इसके अंदर भी बल्क बाई किया जा सकता है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, एक स्टेडी ग्रोथ चाहिए तो डीमार्ट बहुत अच्छी कंपनी है। वैल्यूएशन डेफिनेटली थोड़ा सा ज्यादा है, बट ठीक है यार, ग्रोथ अभी बाकी है, तो एक ग्रोथ टाइप की कंपनी है, तो इसके अंदर देखा जा सकता है। इतना बुरा स्टॉक नहीं है, मैं ये बोलूंगा, एक डिसेंट एक अच्छा स्टॉक है, सेफेस्ट स्टॉक है। यहाँ पे ऐसे मरने के चांसेस ऑलमोस्ट, अ, जीरो हैं जिस हिसाब से बिजनेस है। बिजनेस में कुछ हो जाए तो बात अलग है। दूसरा होगा हमारा, जिसके अंदर मैं खुद भी काफी ज्यादा बुलिश हूँ, जो कि है हमारा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। एक टाइम पे तो भाई मतलब पागलपन चल रहा था, बट इस समय पे लोग परेशान है कि भाई आईडीएफसी फर्स्ट चल नहीं रहा, तो मुझे लगता है ज्यादातर लोग बेच के निकलेंगे। अगर आप आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को देखोगे ना तो ऑल टाइम हाई है, मतलब जब से ये गिरना शुरू हुआ है तब से लेकर के आज तक में ये 30% करेक्ट, अ, करेक्ट कर चुका है, मतलब गिर चुका है, और एक मेजर सपोर्ट के पास भी आपको दिख रहा है। इसका ये एक मेजर सपोर्ट है। देखो बार बार आकर के ना ये इसी को टेस्ट करता है। अगर मैं यहाँ पे एक सिंपल सी लाइन ड्रॉ कर दूं तो ये देखो मेनली यहाँ पर काफी बार आके टेस्ट करता है, उसके बाद रिकवरी होती है। तो अगर मैं सिर्फ और सिर्फ रिकवरी की बात करूं और यहाँ से मेरे को लगता है अगर एक साल के अंदर सिर्फ और सिर्फ रिकवरी भी हो जाए तो ऑल टाइम हाई भी टेस्ट कर लिया इसने, तो भाई 40% अगेन सूखे सूखे बचे हुए अभी आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में। और ये ऐसा बैंक है भाई कि आने वाले टाइम पे ग्रोथ इसमें ऑलमोस्ट फिक्स है जिस हिसाब से मैनेजमेंट है इसका, तो ठीक है, ये भी आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। अगर कोई पूछेगा इसके बाद दूसरा बता दो और कौन से स्टॉक्स हैं, तो भाई एसबीआई कार्ड एंड पेमेंट, मतलब ये एक हाई ग्रोथ इंडस्ट्री है। इसने भाई रिवर्सल दिखाया था, इवन ट्रेंड लाइन चेंज करने की कोशिश करी, ट्रेंड, ट्रेंड लाइन चेंज हुई, बट इस समय पे जो प्रेशर बैंकिंग के ऊपर देखने को मिला उस वजह से ये स्टॉक भी थोड़ा बहुत गिरा और वापस से ये करेक्ट कर चुका है। ऑल टाइम हाई अगर ये हिट करता तो भाई 60% अगेन तो कहीं नहीं गए, सूखे सूखे दिख रहे हैं। यहीं पे अगर ये सिर्फ और सिर्फ लास्ट अपना जो रेजिस्टेंस इसने चेक किया था वो भी देखेगा तो भाई 10% अगेन कहीं नहीं गया। तो SBI cards one of the best sector है इस समय पे इंडिया के अंदर। आ, मतलब अगर आप ग्रोथ सेक्टर ढूंढ रहे हो तो कार्ड इंडस्ट्री बहुत अच्छी है, आपको उसके अंदर जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए। स्मॉल हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज बहुत अच्छी हैं। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी कौन सी, आधार, होम फर्स्ट, ये स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं, हाई ग्रोथ स्टॉक्स हैं, ये हाई ग्रोथ इंडस्ट्रीज हैं। यहाँ पे आप इन्वेस्ट करते हो तो 2-3 साल के लिए अगर आप होल्ड करते हो तो बहुत अच्छे पैसे बन सकते हैं। ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स मैंने बताए हुए हैं, बट हाँ ये कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज है जो इस समय बाजार में साफ साफ अगर आप आंख खोल करके देखोगे दिखेंगे। अगर आपको और भी कम रिस्क लेना है, एचडीएफसी बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक 10-12% का रिटर्न बस एक अप स्विंग में आपको बनाते हुए दिख सकते हैं। तो वहां पर भी बल्क बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको दिख रही है। बजाज फाइनेंस जैसे स्टॉक्स में भी बल्क बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है आपको सर। सो लमसम की बात हम कर चुके हैं और लाइट जा चुकी है, तो इसलिए अब स्क्रीन शेयर पे काम करेंगे थोड़ा सा, और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसके ऊपर आज का दिन निर्भर भी होने वाला है। सबसे पहली चीज, हरियाणा के इलेक्शन का डेट आ चुका है भाई, 8 अक्टूबर है आज, तो 8 अक्टूबर को मतलब इलेक्शन आ ही रहा है, तो पता चल जाएगा कि फाइनली किस जगह पे सेंटिमेंट जा रहे हैं, कौन सी पार्टी जीतेगी, किसको कितनी सीट मिलेगी, क्या दस मिलेगी, क्या पंद्रह सीट मिलेगी, या दस सीट भी मिलती है या नहीं मिलती। तो ये एक मेजर चीज़ है, इसके ऊपर भी ध्यान होना चाहिए आपको। जब मार्केट खुलेगी तो इसका भी इम्पैक्ट आपको बाजार के ऊपर देखने को मिल सकता है आज की डेट में। अगर बाजार को पॉजिटिव न्यूज़ मिली कि भाई चलो ठीक है, जो उन्होंने एंटिसिपेट किया था वही हुआ तो तो ठीक है। अगर बाजार को थोड़ा सा भी नेगेटिव इंडिकेशन मिला तो भाई आज के बाजार में भी थोड़ी बहुत गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। तो आज के दिन यार बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहा था, तो मेरा यही रहेगा, मैं हमेशा यही कह रहा हूँ कि भाई तीन बजे के आसपास खरीदना, कुछ खरीदना हो तो, और mutual funds वाले हो आप mutual fund में इन्वेस्ट करना तो भाई एक बजे के आसपास खरीदना, तब तक एक आइडिया लग जाता है कि भाई मार्केट किस साइड जा रही है, सेंटिमेंट किस साइड जा रहा है। देखो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो कभी भी खरीदो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दो रुपये ऊपर दो रुपये नीचे क्या ही लेना देना, ठीक है, क्योंकि इलेक्शन का दिन है, एक आधी हफ्ते में जो भी सेंटिमेंट होंगे वो नॉर्मल हो जाएंगे। अगर आप देखोगे बजट आया वो नॉर्मल हो गया, जो हमारी you know election हुए थे जून के अंदर उसका जो रिजल्ट था वो भी कुछ खास था नहीं, उसके बावजूद जो बाजार था नॉर्मल हो गया। तो अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो इन सारी चीज़ों का फर्क पड़ता नहीं है। बट हाँ, फिर भी फ्यूचर क्या हो सकता है, एफ आई का रुझान क्या होगा, किस साइड जाएगा, वो एक चीज़ मैटर करती है। मुंबई के इलेक्शंस भी आने वाले, उसके ऊपर भी इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, देखा जाएगा कि भाई किसकी पॉपुलैरिटी में कमी हुई, किसकी पॉपुलैरिटी में बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो यार आज का दिन इंटरेस्टिंग है, इन्वेस्टिंग अपॉर्चुनिटी के लिए भी इंटरेस्टिंग है, इसी के साथ साथ इलेक्शन रिजल्ट के लिए भी इंटरेस्टिंग है। और यहाँ पे मुझे लगता है दिखाया जाएगा काफी सारी सरकार को कि भाई सिर्फ जनता वोट देने के लिए नहीं है, सिर्फ जनता को बेवकूफ बना करके वोट नहीं लिए जा सकते, आपको काम करना पड़ेगा। अगर ये इलेक्शन के रिजल्ट में पता चलेगा तो उसके बाद ही बात करेंगे मेरे हिसाब से। बट हाँ, ये भी एक मेजर पॉइंट है। तो तीन बजे का वेट करना अगर आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो, एक बजे का वेट करना अगर आप mutual fund में इन्वेस्ट करते हो, सो एक डायरेक्शन मिल सकती है आपको। और ये एक मेजर पॉइंट है, इस पे जब रिजल्ट आएगा उसके बाद भी थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई है, वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपको क्या लगता है कौन जीतने वाला है, किसको कितनी सीट मिलेगी, कमेंट सेक्शन में बताओ तो बड़ा मजा आएगा देख करके, बहुत मजा आता है ऐसे कमेंट को देखने में। सो, मैं सारे कमेंट रीड करूंगा, हर किसी को हार्ट दूंगा मैं उसके अंदर। तो thank you so much for watching this video. Tata bye bye, signing off.